Hello everyone, how are you all? I hope you all are safe at your place. Welcome to the channel Physics Junction by T K Khural, जहां पर आपको फिजिक्स के टॉपिक्स बहुत ही इजी और सिंपल तरीके से कराए जाते हैं और साथ ही आपको नोट्स भी प्रोवाइड कराए जाते हैं ताकि आपको टॉपिक से रिगार्डिंग कहीं भी कोई प्रॉब्लम ना रहे। हमारा जो आज का टॉपिक है वो है VENTURIMETER। आप बर्नौलीज थ्योरम कर चुके हैं, उसके बाद उसकी एप्लीकेशंस की हैं आपने, लिमिटेशंस मैंने करवाई हैं, मैंने वो चैप्टर फुल वो टॉपिक जो है आपको फुल फ्लैश कंप्लीट कराया है। तो ये जो VENTURIMETER है आप ये कंसिडर करके चल सकते हो कि वो बर्नौलीज थ्योरम की ही एक एप्लीकेशन है। VENTURIMETER क्या होता है, ये एक डिवाइस होती है जिसको कि हम यूज करते हैं just to measure the rate of flow of liquid through a tube. ठीक है, एक लिक्विड है हमारे पास जो कि किसी भी ट्यूब में से फ्लो कर रहा है, जब हमने उसका रेट ऑफ फ्लो मेजर करना है तो उसके लिए हम जिस डिवाइस का यूज करते हैं उसे बोलते हैं VENTURIMETER। और इसके जो एक चीज मेन है, इसको बेसिकली हम यूज करते हैं just to measure the speed of incompressible liquid, जिसको कि हम कंप्रेस नहीं कर सकते। इनकम्प्रेसिबल लिक्विड जो है उसी की ही स्पीड को मेजर करने के लिए हम इसका यूज करते हैं। और इसकी जो वर्किंग है वो किसके ऊपर बेस्ड है, कंप्लीटली बर्नौलीज थ्योरम के ऊपर बेस्ड है। अब इसके बाद आप यहाँ पे जो मैंने आपको बताया है आप इसको एज अ इंट्रोडक्शन यूज कर सकते हैं एग्जाम्स के पर, पॉइंट ऑफ व्यू से। उसके बाद आप हेडिंग देंगे डायग्राम की। डायग्राम आपको ये यहाँ पे फिगर ड्रॉ करनी है। इसमें देखो आपको क्या दिखाई दे रहा है, यहाँ पे ये क्या है, दो हमारे पास क्या है, ए और सी हमारे पास कोई भी दो वाइट ट्यूब्स हैं। ठीक है, हमारे पास ए और सी कोई भी दो वाइट ट्यूब्स हैं जो कि एक बी जो कि नैरो ट्यूब है उसके थ्रू एक दूसरे के साथ अटैच्ड है। सो ए और सी हमारे पास क्या है, दो वाइट ट्यूब्स हैं जो कि एक बी ट्यूब जो कि एक नैरो ट्यूब है उसके थ्रू एक दूसरे के साथ अटैच्ड है। उसके बाद हमने क्या किया है, यहाँ पे एक यू शेप का मोनोमीटर अटैच किया है। ठीक है, हमने क्या किया हुआ है, एक यू शेप का मोनोमीटर अटैच किया हुआ है। मोनोमीटर का क्या वर्किंग होती है, ये प्रेशर को मेजर करता है। ठीक है, ये क्या करता है, प्रेशर को मेजर करता है। जो मोनोमीटर है उसे हम यूज करते हैं just to measure the pressure. ठीक है, हमने यहाँ पे एक यू शेप का जो मोनोमीटर है वो अटैच किया हुआ है, जिसका एक एंड तो इस वाइट ट्यूब के साथ अटैच्ड है और दूसरा एंड, एंड इसके जो बी हमारे पास नैरो ट्यूब है उसके साथ अटैच्ड है। ठीक है, ये ट्यूब है हमारे पास, इसके अंदर हमने क्या करना है, एक लो डेंसिटी लिक्विड को फिल करना है ताकि ये दूसरे लिक्विड के साथ मिक्सअप ना हो। ठीक है, यहाँ पे लिक्विड अलग है, यहाँ पे लिक्विड अलग है, तो हमने यहाँ पे क्या किया है, जो लो डेंसिटी लिक्विड है उसको हमने यूज किया है इस मोनोमीटर के अंदर, ताकि वो जो दूसरा लिक्विड ट्यूब्स के अंदर VENTURIMETER की जो ट्यूब्स हैं ये वाली इसके साथ मिक्सअप ना हो जाए।
सो, ये थी हमारे पास इसकी कंस्ट्रक्शन। अब हम बात कर लेते हैं इसकी वर्किंग की। हमारे पास क्या है, दो वाइट ट्यूब्स है। हमने क्या किया है, इनको एक नैरो ट्यूब के साथ अटैच किया गया है और जहाँ पे कि जिसमें से क्या हो सकता है कि हमारा जो लिक्विड है वो स्टडी मतलब बहुत स्मूथली उसमें से फ्लो कर सके। उसके बाद हमने क्या करना है, जो डिफरेंस आएगा लिक्विड कॉलम के अंदर जो कि यू ट्यूब की आर्म के अंदर होगा, हमने वो प्रेशर डिफरेंस को नोट डाउन करना है। सो, उसलिए हमने क्या किया कि हमारे पास जो सपोज कर लिया कि जो हमारे पास प्रेशर डिफरेंस है वो हमारा एच आर है। सो, मैं अब आपको बताती हूँ कि हम एजम्पशंस यहाँ पे क्या लेके चलेंगे। सबसे पहले हमने रो जो है डेंसिटी ले ली है जो कि इस VENTURIMETER की ट्यूब में से फ्लो कर रहा है लिक्विड उसकी। उसके बाद हमने क्या किया, रो एम हमने डेंसिटी ली है जो इस यू शेप ट्यूब के अंदर लिक्विड फ्लो कर रहा है उसकी, जो कि लो डेंसिटी लिक्विड है। उसके बाद हमने यहाँ पे क्या लिया, ए वन और ए टू हमने एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन लिया है ए और बी ट्यूब का। एक चीज़ मैं आपको यहाँ पे क्लियर कर देना चाहती हूँ कि हम यहाँ पे जो ए और बी ट्यूब का जो कंसिडरेशंस लेके चलेंगे कि हमने वेलोसिटीज, ये दोनों तो सिमिलर हैं, ए और सी तो सिमिलर है, जो इसकी अजम्पशंस होंगी वही इसकी होंगी, बट यहाँ पे हमने एक नैरो ट्यूब लगाई है। इस नैरो ट्यूब का लगाने का क्या हमारा मोटिव है कि हम प्रेशर डिफरेंस को जनरेट कर सके, प्रेशर डिफरेंस यहाँ पे क्रिएट कर सके, ताकि हमारे पास जो कॉलम है, लिक्विड कॉलम है, उसके अंदर लिक्विड का डिफरेंस आ सके, जिसको कि हमने नोट डाउन करना है। ठीक है, उसके बाद हमने यहाँ पे क्या किया, ए, ए वन और A two, small A one और ए टू हमने क्या ले लिया, area of cross section of tube A and B. Similarly V one और we to हमने ले ली इनकी वेलोसिटीज ए और बी लिक्विड की, ए और बी जो ट्यूब है उनके अंदर जो लिक्विड है उसकी हमने वेलोसिटी ले ली है we one और we to, और पी वन और पी टू जो है हमने प्रेशर ले लिया है ए और बी ट्यूब दोनों का। ठीक है, उसके बाद अब हमने यहाँ पे क्या करना है, हमने सपोज कर लिया कि कैपिटल वी जो है हमारा वो वॉल्यूम है लिक्विड की जो कि पर सेकेंड में फ्लो कर रहा है। ठीक है, हमने यहाँ पे क्या ले लिया, कैपिटल वी हमारे पास जो वॉल्यूम है लिक्विड की वो पर सेकेंड के अंदर फ्लो कर रहा है। ये सारे नोट्स मैं आपको दूंगी, सो आपको इतना हेडेक लेने की ज़रूरत नहीं है कि मैं ऐसा आपको थॉरली बता रही हूँ और आप सोच रहे होंगे कि हमें समझ नहीं आ रहा। ये सिर्फ अजम्पशंस है, नोट्स में सब कुछ लिखा हुआ है। मैं सीधा आपको डेरिवेशन इसकी करके दिखाऊंगी जो कि आपको मेन समझ में आनी चाहिए, क्योंकि अगर आपको डेरिवेशन समझ में आएंगे तभी आप एग्जाम में वहाँ पे करके दिखा सकते हैं। सो मैं आपको डेरिवेशन दिखाऊंगी। एजम्पशंस वैसे ही हैं जैसे हम बाकी टॉपिक्स में भी लेके चलते हैं, सेम इसी में ही एजम्पशंस हैं। इसके नोट्स मैं आपको जैसे दूंगी आपको वैसे एग्जाम में जो अगर क्वेश्चन आता है तो आपको वैसे अटेम्प्ट करेंगे अगर आप, तो आपको काफ़ी अच्छे मार्क्स उसके मिलेंगे। ठीक है, तो मैं अब सीधा इसकी डेरिवेशन पे जाऊंगी। अब मैं इसकी डेरिवेशन आपको बताती हूँ सीधा।
सो, यहाँ पे अब हमने क्या लगाना है, इक्वेशन ऑफ कॉन्टिन्यूटी लगाना है। हम ये लेके चले चले थे कि कैपिटल वी जो है हमारे पास वॉल्यूम है उस लिक्विड के जो कि पर सेकेंड के अंदर फ्लो कर रहा है। तो यहाँ पे अब हमने क्या किया, इक्वेशन ऑफ कॉन्टिन्यूटी लगाई है। ये है हमारी equation of continuity that capital V, ये कैपिटल वी क्या है, volume per second, volume of liquid flowing per second वो है हम यहाँ पे हमारे पास कैपिटल वी। ये हमारे पास किसके इक्वल हो जाएगा, A one V one plus A two V two. ये क्या है हमारी इक्वेशन ऑफ कॉन्टिन्यूटी। यहाँ से अगर हम इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो हमें क्या मिलता है, A one over A two, A one के over A two is equal to किसके आ जाता है, V two by V one. या फिर हम क्या बोल सकते हैं, ये हमारी पूरे टर्म कैपिटल वी के इक्वल है। तो यहाँ से अगर हमें निकालना है कि ए वन we one हमारा किसके इक्वल होता है तो वो किसके इक्वल आएगा, we one हमारा किसके इक्वल हो जाएगा, capital V over A one. Similarly यहाँ पे क्या होगा, we to की, we to की वैल्यू आएगी। अब आपको अगर याद होगा तो मैंने बर्नौलीज थ्योरम आपको करवाई थी, जिसमें मैंने आपको ये बताया था कि अगर प्रेशर ज़्यादा होगा तो वेलोसिटी कम होगी, अगर वेलोसिटी ज़्यादा होगी तो प्रेशर कम होगा। तो यहाँ पे जो सेकंड फॉर्म है बर्नौलीज थ्योरम की, जो कि जिसमें हमने कंसिडरेशन ली थी कि अगर हमारा लिक्विड जो है वो सिंपल हॉरिजॉन्टल ट्यूब में से फ्लो कर रहा है, जहाँ पे एच हमारा ज़ीरो हो गया था, मैंने वो इक्वेशन यहाँ पे यूज़ की है। वहाँ पे क्या होगा कि जहाँ पे हमने P और V जो हमने यूज़ किया था, वहाँ पे हमने यहाँ पे P1 V1 और P2 V2 use करना है, सिंपल, और कुछ नहीं करना। तो हमने यहाँ पे वही इक्वेशन यूज़ की है, उस इक्वेशन में हमने वैल्यूज डाली है। वैल्यूज क्या डाली है, P की जगह पे यहाँ पे P1 है, V की जगह पे V1 है। सिमिलरली यहाँ पे P2 और V2 होगा। अब यहाँ पे P1 minus P2 अगर हम करते हैं तो ये वाला टर्म जो है इक्वल की इधर आके माइनस में हो जाएगी। रो दोनों टर्म्स में कॉमन है और हाफ दोनों टर्म्स में कॉमन है, तो one by two rho common आ जाएगा। Then V two square minus V one square हमें यहाँ पे मिलेगा। उसके बाद हमने यहाँ पे क्या किया, इस पूरे टर्म्स में हमने क्या किया, we one square को कॉमन ले लिया। We one square को कॉमन लेंगे, यहाँ पे तो we one नहीं था we one square, तो यहाँ पे हमें क्या करना पड़ेगा, उसे डिवाइड करना पड़ेगा इक्वेशन को बैलेंस करने के लिए, ठीक है। उसके बाद हमने यहाँ पे क्या किया, we one square से क्या कर दिया, डिवाइड कर दिया। We one square से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे हमें क्या मिल गया, माइनस वन। उसके बाद हमने क्या किया, यहाँ से अगर हम इक्वेशन ये वाली देखते हैं, देखते हैं यहाँ पे कि V two by V one हमारा किसके इक्वल था, A one by A two. तो हमने यहाँ पे सिंपली वैल्यू डाली है और कुछ भी नहीं किया है एज it is. हमने यहाँ पे सिंपल वैल्यू डाली है, ये हमारे क्या बन गई, इक्वेशन नंबर वन बन गई है। अब हम क्या करके, हम क्या लेके चल रहे हैं, यहाँ पे हमारे पास वैल्यू आई है P one minus P two की। ये क्या है हमारे पास एक तरह से प्रेशर डिफरेंस जनरेट हुआ है। ये जो प्रेशर डिफरेंस है ये क्या कोज करेगा, ये जो लिक्विड कॉलम है हमारा उसकी जो आर्म है सेकेंड उसमें ये प्रेशर डिफरेंस जो है वो जनरेट कर रहा है। यू ट्यूब का जो भी एंड हमारे पास बी ट्यूब के साथ अटैच है वहाँ पे लिक्विड क्या करेगा, थोड़ा सा राइज कर जाएगा एज कंपेयर टू द जो वाइड एंगल से, जो वाइड ट्यूब के साथ अटैच है एंड उसके कंपैरिजन में। तो ये प्रेशर डिफरेंस हमारे पास जनरेट हुआ है। तो अगर हमने इसका मेजर किया कि हमारे पास कितना डिफरेंस आया है, हमने ये हाइट मेजर किया तो हमने सपोज किया कि वो एच हाइट से जो लिक्विड है वो राइज किया है इस ट्यूब के अंदर जो कि बी ट्यूब के साथ अटैच्ड है, इसकी जो आर्म बी ट्यूब के साथ अटैच्ड है। उसके बाद अब हमने यहाँ पे क्या ले लिया कि ये जो प्रेशर डिफरेंस आया है, ये जो प्रेशर डिफरेंस आया है हमारे पास एच हाइट की वजह से, वो प्रेशर डिफरेंस हम क्या लेके चलेंगे, P one minus P two is equal to H rho M G. अब मैंने यहाँ पे रो एम क्यों लिया है, क्योंकि हम इस ट्यूब के अंदर जो लिक्विड फिल है हम उसकी बात कर रहे हैं और उसको हमने क्या लिया था, रो एम लिया था। तो ये हमारे पास होगी इक्वेशन नंबर टू। अब इक्वेशन नंबर वन और इक्वेशन नंबर टू में देखो कि लेफ्ट हैंड साइड हमारे पास दोनों की इक्वल है, तो हमारे पास जो ये राइट हैंड साइड है वो भी क्या हो जाएगी, इक्वल हो जाएगी। So from one and two H rho M G is equals to half rho V one square A one square by A two square minus one. ये हमारे पास आएगी इक्वेशन जब हम क्या करेंगे, इक्वेशन नंबर वन और टू दोनों को इक्वल रखेंगे। उसके बाद अब हमने यहाँ से क्या करना है, ये जो we one है हमने इसकी वैल्यू को फाइंड आउट करना है। इस we one की वैल्यू को कैसे फाइंड आउट करेंगे, ये वाली जो टर्म है जो हमारे पास राइट हैंड साइड पे है, हम इन सारे टर्म्स को इधर ले आएंगे। कैसे होगा देखो, एच रो एम जी, ये टू है, टू यहाँ पे मल्टीप्लाई हुआ, ठीक है। उसके बाद ये वाले टर्म्स we one की वैल्यू हमें निकालनी है, तो हम क्या लेके जाएंगे, जो ये रो है उसे हम क्या कर देंगे, डिवाइड में ले आएंगे, ठीक है। उसके बाद क्या बचा, ये वाले टर्म बची, ये वाले टर्म को हम एज it is यहाँ पे उठा के लेके आएंगे, लेकिन हम यहाँ पे क्या करेंगे, देखो लेफ्ट हैंड साइड पे लेके आएंगे, क्योंकि ये मल्टीप्लाई में है तो ये पूरी टर्म डिवाइड होनी चाहिए थी, लेकिन हम इसे डिवाइड करने की बजाय क्या लिख देंगे, पावर में माइनस वन लिख देंगे। पावर में क्या कर दिया, माइनस वन। अब यहाँ पे ये जो वैल्यू हमारे पास आई है, ये आई है we one square की वैल्यू आई है। अब हमें वैल्यू चाहिए किसकी, we one की चाहिए, तो यहाँ से स्क्वायर हटेगा, इस पूरे टर्म के ऊपर क्या आएगा, स्क्वायर रूट आएगा, इसके ऊपर भी स्क्वायर रूट आएगा, लेकिन ये माइनस वन है इसकी पावर, तो मैं इसको सिंपली मल्टीप्लाई करा दूंगी, इसकी जो स्क्वायर रूट है उसको मैं लिख दूंगी minus one by two. I hope आपको ये क्लियर हो रहा होगा, अगर किसी को नहीं पता चले तो मुझसे पूछ सकते हैं। एक बार मैं दोबारा बता रही हूँ, हमने क्या किया, we one की वैल्यू हमें निकालनी है यहाँ से, ये वाली जो टर्म है हमने सारी उठा के यहाँ पे लेके आनी है लेफ्ट हैंड साइड पे। हमने सिंपली सारे टर्म्स को मल्टीप्लाई करा दिया, डिवाइड करा दिया, हमें ये वैल्यू मिल गई। ये वाले टर्म को हमने एज इट इज़ उठाया, लेकिन हमने पावर में क्या कर दिया था, माइनस वन कर दिया था। We one square की हमारे पास ये वैल्यू आई थी, बट हमें चाहिए we one की वैल्यू, तो हमने यहाँ पे क्या किया, स्क्वायर हटा के रूट लगा देंगे। यहाँ पे पूरे टर्म के ऊपर रूट आएगा, लेकिन यहाँ पे क्या थी, पावर मैंने माइनस वन लिखी हुई थी, रूट का मतलब होता है पावर वन बाय टू। तो मैंने यहाँ पे क्या किया, जो पावर थी उसको माइनस तो ऑलरेडी था और पावर को मैंने लिख दिया वन बाय टू। ठीक है, आई होप आपको ये अब क्लियर हो गया होगा। उसके बाद हमने क्या करना है, अब यहाँ पे हम इसको क्या करेंगे, ये हमारे पास जो एक्सप्रेशन आया है ये हमारे पास आई है speed of the liquid in the wider tube. ये जो हमारे पास वाइडर ट्यूब थी ये वाला, इसके अंदर जो लिक्विड है उसकी स्पीड आई है। अब क्या है हमारे पास, जो लिक्विड की वॉल्यूम पर सेकंड के अंदर जो फ्लो कर रही है वाइडर ट्यूब में से, अब हमने वो देखनी है। कुछ भी नहीं करना, हमने सिंपल वॉल्यूम निकालनी है। वॉल्यूम क्या है हमारे पास, ए वन वी वन। यहाँ पे मैंने ऑलरेडी डिस्कस किया था, v is equals to A one V one is equals to A two V two. हम एक वैल्यू निकालेंगे, सेकेंड वैल्यू हमारे पास एज इट इज हमें मिलेगी, सेम वैल्यू मिलेगी, हमें कुछ नहीं करना। हमें क्या करना है, v ये वाली सारी जो वैल्यू है हमें यहाँ पे एज इट इज लिख देनी है। क्या है, ए वन तो एज इट इज रहेगा, वी वन क्या है हमारा, under the root two H rho M G. कैसे कर सकते हैं, यहाँ पे हम एलसीएम ले सकते हैं। एलसीएम हमने ले लिया A one square minus A two का स्क्वायर ओवर ए टू का square minus one by two. यहाँ पे देखो मैंने किया ए टू का square over A one square minus A two square is to the power one by two. अब प्लस में होगी वैल्यू, स्क्वायर से रूट हो जाएगा कैंसल, तो ये टर्म मैं यहाँ पे सीधा लिख रही हूँ ए टू, यहाँ पे लिख देते हैं। ठीक है, यहाँ पे क्या था, ऊपर बच गया वन। एक बार दोबारा बता रही हूँ, यहाँ पे क्या था, इस यहाँ पे हमने एलसीएम लिया था, यहाँ पे क्या आया, रेसिप्रोकल किया है, पावर हमारी पॉजिटिव होगी, स्क्वायर से रूट कैंसिल होके यहाँ पे ए टू बाहर आ जाएगा और यहाँ पे अब हमारे पास टर्म बची है ये वाली। अब इस पूरे टर्म को हम स्क्वायर रूट के अंदर लिख सकते हैं, तो हमारे पास जो ओवरऑल आंसर मिलेगा वो क्या होगा, A one A two under the root two H rho M G over rho A one square minus A two square. ये हमें ओवरऑल आंसर मिलेगा जो हमारे पास वॉल्यूम होगी, जो कि हमारे पास वाइडर ट्यूब में से फ्लो कर रही है पर सेकेंड के अंदर।
ये था हमारा टॉपिक VENTURIMETER। इसमें मेन जो फंक्शन था हमारे डेरिवेशन का था। I hope आपको ये डेरिवेशन अच्छी तरह से समझ में आई होगी। मैंने एक एक स्टेप आपको करके दिखाया। अगर आप बुक्स में देखोगे तो शायद आपको डायरेक्ट स्टेप्स भी देखने को मिलेंगे, बट मैंने एक एक स्टेप आपको करवाया है ताकि कहीं पे भी बच्चों को कोई प्रॉब्लम ना हो। लेकिन फिर भी कोई प्रॉब्लम होती है आप मुझे इजीली पूछ सकते हैं, अवेलेबल हूँ आपके क्वेश्चन का आंसर करने के लिए, ठीक है। So that was it for today. अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। Thanks for watching.